C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू का ग्यारहवां अध्याय, क्षेत्रफल और घेरा, पेज 146। यहाँ दो बच्चों के चित्र हैं और कुछ सामान दिखाया गया है। साथ ही यहाँ चित्र में दो अलग-अलग प्रकार के Aayat दिए गए हैं। ये पीले रंग में है। आम पापड़। पार्थ और गिनी ने एक दुकान से आम पापड़ खरीदा। उनके टुकड़े कुछ ऐसे थे। अ Tukda, एक भुजा पाँच Centimeter, दूसरी भुजा छः Centimeter. ब Tukda, एक भुजा तीन Centimeter, दूसरी भुजा ग्यारह Centimeter. अ टुकड़े की लंबाई छः Centimeter है, इसलिए इसकी लंबाई में एक एक Centimeter के छह Varg लगाए जा सकते हैं। अ टुकड़े की चौड़ाई पाँच Centimeter है, इसलिए इसकी चौड़ाई में एक एक Centimeter के पाँच Varg लगाए जा सकते हैं। पेज एक सौ सैंतालीस। इस पर कुल कितने Varg बनाए जा सकते हैं? खाली जगह। इसलिए अ टुकड़े का क्षेत्रफल बराबर खाली जगह Varg Centimeter. अ Tukda. यहाँ एक चिड़िया दिखाई गई है। सारे Varg गिनना तो बेवकूफ़ी है, बस Guna करो। इसी तरह ब टुकड़े का क्षेत्रफल पता करो। किसका Tukda Zyada बड़ा है? कितना Zyada? डाक टिकट से ढको। इस डाक टिकट का क्षेत्रफल चार Varg Centimeter है। अंदाजा लगाओ इस बड़ी Aayat को ढकने के लिए ऐसे कितने डाक टिकट चाहिए। यहाँ एक आकृति दिखाई गई है, उस पर एक डाक टिकट लगा है। बच्चों को इसके लिए प्रेरित करें कि वे पहले क्षेत्रफल की तुलना करने के अलग-अलग तरीकों पर चर्चा करें, जैसे कि अलग-अलग टोकनों, डाक टिकट आदि के उपयोग से। कक्षा चार में उन्होंने खाने गिनकर अनियमित अर्थात इर्रेगुलर आकृतियों की तुलना की थी। आयतों के लिए वे भुजाएं नाप कर देख सकते हैं कि एक Centimeter भुजा के कितने Varg उसमें फिट हो सकते हैं। पेज नंबर 148। अपने अंदाजे की जांच करो। क पीली Aayat को मापो, यह खाली जगह Centimeter लंबी है। ख इसकी लंबाई में कितने डाक टिकट लगाए जा सकते हैं? खाली जगह। ग Aayat की चौड़ाई कितनी है? खाली जगह Centimeter. घ इसकी चौड़ाई में कितने डाक टिकट लगाए जा सकते हैं? खाली जगह।
अंग। पूरी Aayat को ढकने के लिए कितने डाक टिकटों की ज़रूरत पड़ेगी? खाली जगह। च। तुम्हारा अंदाज़ा कितना सही था? चर्चा करो। छ। Aayat का कुल क्षेत्रफल कितना है? खाली जगह। Varg Centimeter. ज। Aayat का Parimap क्या है? खाली जगह। Centimeter. अभ्यास का समय। क। अरबाज ने अपनी रसोई के फर्श पर हरी वर्गाकार टाइलें लगवाने की सोची है। टाइल का हर किनारा 10 Centimeter का है। उसकी रसोई 220 Centimeter लंबी और 180 Centimeter चौड़ी है। उसे कितनी टाइलों की ज़रूरत पड़ेगी? यहाँ एक टाइल दिखाई गई है और एक बच्चा दिखाया गया है। ख। एक वर्गाकार बगीचे की बाड़ की लंबाई 20 मीटर है। बगीचे की एक साइड कितनी लंबी होगी? ग। 20 Centimeter लंबे एक पतले तार से एक Aayat बनाई गई है। अगर Aayat की चौड़ाई 4 Centimeter है तो उसकी लंबाई कितनी होगी? अनुमान लगाने और जांचने की गतिविधि अन्य वस्तुओं की मदद से कक्षा में ही की जा सकती है। उदाहरण के लिए Ganit की किताब पर कितने पोस्टकार्ड रखे जा सकते हैं, कितने चार्टों से कक्षा की दीवारें ढक जाएँगी आदि। छात्रों से कहें कि वे जहाँ तक हो सके चीज़ों पर टाइलें लगाकर अपने अनुमान को चेक करें। एक बार वे अनुमान लगाना सीख जाएँ और उत्तर के आसपास पहुँचने लगें, तब उनसे कहें कि वे Varg Centimeter में अनुमान लगाएँ। पेज एक सौ उनचास। घ। एक चौकोर कैरम बोर्ड का Parimap 320 Centimeter है। उसका क्षेत्रफल कितना है? अंग। इस तिकोनी टाइल जैसी कितनी टाइलें सफ़ेद डिज़ाइन में समा सकती हैं? यह Tikon Centimeter Varg का आधा है। डिज़ाइन का क्षेत्रफल बराबर खाली जगह Varg Centimeter. यहाँ एक डिज़ाइन बनाया गया है। चार और छह Varg Centimeter क्षेत्रफल वाले अपने डिज़ाइन बनाओ। च। सान्या, आरुषि, मानव और कबीर ने ग्रीटिंग कार्ड बनाए। नीचे दी गई कार्डों की तालिका को पूरा करो। यहाँ कुछ बच्चे हाथों में कार्ड लिए हुए हैं। यहाँ एक तालिका दी गई है जिसमें किसका कार्ड, लंबाई, चौड़ाई, Parimap और क्षेत्रफल ये दिया गया है। सान्या का कार्ड 10 Centimeter लंबा, 8 Centimeter चौड़ा। इसका Parimap और क्षेत्रफल आपको लिखना है। इसी प्रकार से आगे भी हल कीजिए। मानव 11 Centimeter लंबाई, Parimap 44 Centimeter, चौड़ाई और क्षेत्रफल आपको लिखना है। आरुषि चौड़ाई 8 Centimeter, क्षेत्रफल 80 Varg Centimeter.
लंबाई और Parimap आपको लिखना है। कबीर, Parimap 40 Centimeter और क्षेत्रफल 100 Varg Centimeter. लंबाई और चौड़ाई आपको लिखना है। मेरी बेल्ट सबसे लंबी। एक मोटा कागज़ का Tukda लो, जिसकी लंबाई 14 Centimeter और चौड़ाई 9 Centimeter हो। तुम एक पुराना पोस्टकार्ड भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसका क्षेत्रफल कितना है? इसका Parimap क्या है? अब इसमें से एक जैसे माप वाली पट्टियाँ काटो। पेज 150। टेप का प्रयोग करते हुए इन पट्टियों को जोड़कर बेल्ट बनाओ। यहाँ कुछ बच्चे दिखाए गए हैं। तुम्हारी बेल्ट कितनी लंबी है? खाली जगह। तुम्हारी बेल्ट का Parimap कितना है? खाली जगह। कक्षा में सबसे लंबी बेल्ट किसकी है? खाली जगह। चर्चा करो। तुम्हारे कुछ दोस्तों की बेल्ट दूसरों से लंबी क्यों बनी? क्या तुम्हारी बेल्ट का कुल क्षेत्रफल पोस्टकार्ड के क्षेत्रफल के बराबर है? क्यों? अगली बार Zyada लंबी बेल्ट बनाने के लिए तुम क्या करोगे? यह बेल्ट हाथी के लिए है। देखो, मैं पोस्टकार्ड में से निकल सकता हूँ। मैंने बिना पट्टियाँ काटे एक फंदा तैयार किया है। पहेली, पोस्टकार्ड में से निकलना। यहाँ एक बच्चे और हाथी का चित्र है और एक बच्चे को पोस्टकार्ड से बनी पट्टियों से निकलते दिखाया गया है। पहेली, पोस्टकार्ड में से निकलना। क्या तुम पोस्टकार्ड काटने का कोई ऐसा तरीका सोच सकते हो जिससे कि तुम उसमें से निकल सको? फोटो पर विचार करो। बहुत सोचने के बाद अभी भी अगर जवाब नहीं सूझा तो इसका उत्तर आगे ढूंढो। बेल्ट वाली गतिविधि का उद्देश्य यह समझाना है कि समान क्षेत्रफल वाली चीज़ों की अलग आकृति तथा अलग Parimap हो सकता है। इस गतिविधि में भुजाओं को नापते हुए मिलीमीटर में आने वाली लंबाई का सन्निकटन करें। पेज एक सौ इक्यावन। हर तरफ लोग ही लोग। क, तुम यह खेल एक मैदान में खेल सकते हो। एक Varg मीटर के दो Varg बनाओ। अपनी कक्षा को दो भागों में बांट लो। हम खेलने के लिए तैयार हैं। यहाँ कुछ बच्चे और चिड़िया दिखाई गई है। चिड़िया कहती है, अगर Ganit का जादू की चार किताबों को एक कतार में लगाएं तो उस कतार की लंबाई लगभग एक मीटर नौ Centimeter होगी। अपनी अपनी टोली में करके देखें।
तुम में से कितने एक Varg मीटर में बैठ सकते हो? खाली जगह। कितने उसमें खड़े हो सकते हो? खाली जगह। कौन सी टीम Zyada बच्चों को अपने उस Varg में खड़ा कर सकी? कितने बच्चे? खाली जगह। कौन सी टीम Zyada बच्चों को अपने Varg में बिठा पाई? कितने बच्चे? खाली जगह। ख। अपनी कक्षा के फर्श की Lambayi को मीटर में नापो, चौड़ाई भी नापो। तुम्हारी कक्षा के फर्श का क्षेत्रफल क्या है? खाली जगह, Varg मीटर। तुम्हारी कक्षा में कितने बच्चे हैं? खाली जगह। इसलिए एक Varg मीटर में कितने बच्चे बैठ सकते हैं? खाली जगह। तुम्हें क्या लगता है, अगर आराम से घूम फिर पाना चाहें तो एक Varg मीटर में कितने बच्चे होने चाहिए? खाली जगह। पेज एक सौ बावन। यहाँ कुछ चिड़िया और कुछ लोग हैं, साथ ही एक कुत्ता भी दिखाया गया है। क्या तुम सोच सकते हो कि एक किलोमीटर का Varg कितना बड़ा होगा? उसका क्षेत्रफल खाली जगह Varg किलोमीटर होगा। सोचो, उसमें कितने लोग रह पाएंगे? पश्चिम बंगाल में लगभग 900 लोग एक Varg किलोमीटर में रहते हैं, लेकिन अरुणाचल प्रदेश में अकेलापन लगता है। मुश्किल से 15 लोग एक Varg किलोमीटर में रहते हैं। बांटो जमीन को। नसरीना एक किसान है जो अपनी जमीन को अपने तीन बच्चों चुमकी, झुमरी और इमरान के बीच बराबर बांटना चाहती है। वह जमीन को इस तरह बांटना चाहती है कि हर एक के हिस्से में एक पेड़ आ जाए। उसकी जमीन कुछ इस तरह की है। यहाँ जमीन दिखाई गई है। यहाँ एक Varg दिया गया है। इसको अन्य छोटे-छोटे वर्गों में बांटा गया है। इन छोटे-छोटे वर्गों में से तीन वर्गों में पेड़ दिखाए गए हैं। क्या तुम जमीन को बराबर हिस्सों में बांट सकते हो? करके दिखाओ कैसे बांटोगे। याद रखो कि हर एक को एक पेड़ मिलना चाहिए। हर बच्चे की जमीन को अलग रंग से रंगो। हम बच्चों से यह अपेक्षा नहीं करते कि वे Varg मीटर और Varg किलोमीटर को एक दूसरे में परिवर्तित कर पाएं। अभ्यास ख का उद्देश्य है Varg मीटर और Varg किलोमीटर कितने बड़े या छोटे हैं, इसका अनुभव कराना। पेज एक सौ तिरपन। यहाँ कुछ बच्चे दिखाए गए हैं। अगर इस चित्र में बने हर छोटे Varg को एक Varg मीटर के बराबर मान लिया जाए तो हर बच्चे के हिस्से में कितनी जमीन आएगी? खाली जगह, Varg मीटर। चुमकी, झुमरी और इमरान को बाड़ लगाने के लिए तार चाहिए। किसको बाड़ लगाने के लिए सबसे Zyada तार की जरूरत पड़ेगी? खाली जगह। तीनों को कुल मिलाकर कितने तार की जरूरत पड़ेगी? खाली जगह। अभ्यास का समय। अ तालिका पर ध्यान दो। अगर तुम्हें हर चीज का क्षेत्रफल लिखना हो तो तुम किस कॉलम को चुनोगे? सही का निशान लगाओ।
यहाँ एक तालिका दी गई है जिसमें कुछ चीज़ें Varg Centimeter, Varg मीटर और Varg किलोमीटर कॉलम हैं। आपको ये समझना है कि इन चीज़ों को किसमें नापते हैं, जैसे रूमाल। रूमाल को Centimeter में नापते हैं तो Centimeter के कॉलम में सही का निशान लगाया गया है। इसी प्रकार अन्य चीज़ों को देखिए और उन्हें किसमें नापते हैं उसके अनुसार सही का निशान लगाइए। चीज़ें हैं साड़ी, तुम्हारी किताब का पन्ना, स्कूल की ज़मीन, एक शहर की कुल ज़मीन, कक्षा का दरवाज़ा, कुर्सी का आसन, श्यामपट्ट, भारत का झंडा और ज़मीन जिस पर कोई नदी बहती है। पेज एक सौ चौवन। ब। नौ Varg Centimeter का एक Varg बनाओ, उस पर ए लिखो। एक और Varg बनाओ जिसका किनारा पहले से दोगुना हो, उस पर बी लिखो। यहाँ एक बच्ची दिखाई गई है जिसके पास दो Varg हैं, एक पर ए लिखा है, दूसरे पर बी लिखा है। उत्तर दो। एक, Varg ए का Parimap खाली जगह Centimeter है। दो, Varg बी की एक भुजा अर्थात साइड खाली जगह Centimeter है। तीन, Varg बी का क्षेत्रफल खाली जगह Varg Centimeter है। चार, Varg बी का क्षेत्रफल Varg ए से खाली जगह Guna Zyada है। पाँच, Varg बी का Parimap खाली जगह Centimeter है। छः, Varg बी का Parimap Varg ए से खाली जगह Guna Zyada है। उत्तर, पोस्टकार्ड में से निकलना, पृष्ठ 150। यहाँ एक पोस्टकार्ड को इस तरह से काटा गया है कि उसमें से कोई व्यक्ति निकल सके। एक, एक पोस्टकार्ड पर इस तरह रेखाएँ बनाओ। दो, पोस्टकार्ड को केवल रेखाओं पर से काटो। तीन, तो क्या तुम इसमें से निकल सकते हो? क्या तुम्हें इस फंदे का क्षेत्रफल पता है? चार, Varg बी का क्षेत्रफल Varg ए से खाली जगह। पेज 155। धागे का खेल। एक पंद्रह Centimeter लंबा धागा लो। इस कागज पर उसके कोनों को मिलाकर अलग-अलग आकृतियाँ बनाओ। यहाँ कुछ Varg दिए गए हैं और एक बच्चा भी है जिसके पास एक धागा है। क, किस आकृति का क्षेत्रफल सबसे बड़ा है? कितना है? खाली जगह। उस आकृति का Parimap कितना है? खाली जगह। ख, किस आकृति का क्षेत्रफल सबसे छोटा है? कितना है? खाली जगह। उस आकृति का Parimap कितना है? खाली जगह। एक Tribhuj, Varg, Aayat और Vritt बनाओ। पता करो कि किस आकृति का क्षेत्रफल सबसे बड़ा है और किसका सबसे छोटा। पेज 156।
चिड़ियों को बचाओ। गाँव के किनारे दो सुंदर तालाब हैं। इन दोनों ही तालाबों में लोग नौका विहार करने और पिकनिक के लिए आते हैं। गाँव वालों को चिंता है कि मोटरबोट की आवाज़ से चिड़ियाँ अपना घोंसला बनाने के लिए नहीं आएँगी। गाँव की पंचायत चाहती है कि सिर्फ़ एक तालाब में ही नावों को चलाया जाए और दूसरे तालाब को चिड़ियों के लिए सुरक्षित रखा जाए। अ, ब, यहाँ दो तालाबों के चित्र हैं जिनमें पक्षी और मछली दिखाए गए हैं। इस चित्र में एक Centimeter ज़मीन पर एक किलोमीटर के बराबर है। क, चित्र में तालाब अ के घेरे की लंबाई कितने Centimeter है? खाली जगह, धागे का उपयोग करो। ख, चित्र में तालाब ब के घेरे की लंबाई कितनी है? ग, ज़मीन पर तालाब अ का घेरा कितने किलोमीटर लंबा है? घ, ज़मीन पर तालाब ब का घेरा कितने किलोमीटर लंबा है? अंग, Zyada लंबे किनारे वाला तालाब Zyada चिड़ियों को अंडे देने में सहायता करता है। कौन सा तालाब चिड़ियों के लिए बचाकर रखा जाए? किस तालाब को मोटर बोट चलाने के लिए सुरक्षित रखना चाहिए? पेज नंबर एक सौ सत्तावन। च, पता करो कि चित्र में तालाब ब का क्षेत्रफल Varg Centimeter में कितना है। इसका असली क्षेत्रफल कितने Varg किलोमीटर है? राजा की कहानी। एक राजा अपने बढ़ई चेगू और अनार से बहुत खुश था। उन्होंने राजा के लिए एक बहुत बड़ा और सुंदर पलंग बनाया। खुश होकर राजा चेगू को कुछ भूमि देना चाहता था और कुछ सोना अनार को। चेगू, जितनी ज़मीन इस सौ मीटर तार से घेर सको, वह तुम्हारी है। राजा सिंहासन पर बैठा दिखाया गया है। चेगू बहुत खुश था। उसने सौ मीटर तार लिया और अलग-अलग आयतें बनाईं। उसने दस मीटर Guna चालीस मीटर की Aayat बनाई। इसका क्षेत्रफल चार सौ Varg मीटर था। फिर उसने तीस मीटर Guna बीस मीटर की Aayat बनाई। इसका क्षेत्रफल कितना है? क्या यह पहली Aayat से Zyada है? सौ मीटर तार से वह और कौन सी आयतें बना सकता है? चर्चा करो कि कौन सी Aayat का क्षेत्रफल सबसे Zyada होगा। यहाँ चेगू अपनी पत्नी से कह रहा है, वाह, मुझे तो यही ज़मीन का Tukda चाहिए, इसका क्षेत्रफल 800 Varg मीटर है। चेगू की पत्नी ने उसे तार से गोला अर्थात Vritt बनाने को कहा। वह जानती थी कि इसका क्षेत्रफल 800 Varg मीटर है। चेगू ने किसी Aayat को क्यों नहीं चुना? समझाओ। राजा कहता है, ठीक है, चेगू ने 800 Varg मीटर ज़मीन ली है। अनार, अब मैं तुम्हें उतना सोने का तार दूँगा जिससे 800 Varg मीटर क्षेत्रफल की ज़मीन का घेरा बना सको।
पेज एक सौ उनसठ। अनार ने अलग अलग तरीकों से 800 Varg मीटर ज़मीन का घेरा बनाने की कोशिश की। उसने अलग अलग आकार की आयतें बनाईं। हर Aayat के घेरे की Lambayi पता करो। इन आयतों के लिए उसे कितने सोने का तार मिलेगा? ए 40 मीटर Guna 20 मीटर। ए के लिए सोने का तार बराबर खाली जगह मीटर। बी 80 मीटर Guna 10 मीटर। बी के लिए सोने का तार बराबर खाली जगह मीटर। सी 800 मीटर Guna एक मीटर। सी के लिए सोने का तार बराबर खाली जगह मीटर। फिर अनार ने उससे भी लंबी एक Aayat बनाई। अरे, कितनी लंबी! डी आठ हज़ार मीटर Guna शून्य दशमलव एक मीटर। इसलिए उसे मिलेगा खाली जगह मीटर सोने का तार। राजा कहता है, ओफो, मैं इतना सोना कैसे दे पाऊँगा? अब समझो कि राजा क्यों बेहोश हो गया। क्या तुम इससे भी लंबे घेरे वाली Aayat बना सकते हो? मैंने एक Centimeter चौड़ी अस्सी हज़ार मीटर लंबी Aayat बनाई। सोचो कि वह घेरा कितना बड़ा होगा। उतने सोने की तार से तो मैं राजा बन जाऊँगा। इसी के साथ चौदह अध्यायों वाली इस पुस्तक का ग्यारहवां अध्याय पूरा हुआ। स्वर मोइनुल हसन नियाजी। तकनीकी नियंत्रण बैटलिंग लिंगदोह। तकनीकी सहायक विकास संघवान। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.